Hello everyone, welcome to my channel Blazon Mantra. मैं हूँ श्रुति मिश्रा और आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं evolution of rape laws in India. किस तरीके से जो क्रिमिनल लॉज हैं, जो punishment आप जानते हैं रेप के बारे में, जो रेप के कॉन्विक्ट्स को, ऑफेंडर्स को दिए जाते हैं, वो किस तरीके से टाइम्स के साथ में इवॉल्व हुए हैं, चेंज हुए हैं। तो हम बात करेंगे कि Nirbhaya कांड के पहले क्या लॉज थे, जो कि हमारा आईपीसी था उसके अंदर क्या लॉज थे, और अभी जब प्रेजेंटली हम कोलकाता वाले हॉस्पिटल वाले इंसिडेंट को डिस्कस कर रहे हैं, चारों तरफ मीडिया में वही छाया हुआ है, तो अभी हमारे लॉज किस पोजीशन पे हैं। इस पूरे वीडियो में मैं अपने साथ आपको एक जर्नी पर लेकर जाना चाहती हूँ, जहाँ पर हम ये एक्सप्लोर करेंगे कि किस तरीके से जो रेप से रिलेटेड लॉज हैं वो ओवर टाइम, ओवर टाइम का मतलब है 2011-12 उस टाइम से लेकर अभी तक प्रेजेंट 2024 में कैसे उनमें चेंजेस आए हैं, कैसे अमेंडमेंट किया गया, कैसे जो नीड ऑफ द आवर है, सिचुएशन की डिमांड है, उसको ध्यान में रखते हुए डेफिनेशंस को एक्सपैंड किया गया है, ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को रेप के परव्यू में लाने की कोशिश की गई है और punishment जो है वो स्ट्रिक्टर से स्ट्रिक्टर होता गया। तो जो भी हम अपने आसपास और पूरे इंडिया में अलग-अलग तरह के मूवमेंट्स देखते रहते हैं, जब भी कोई बहुत ग्रूसम रेप इंसिडेंट होता है उसको लेकर जो हम अलग-अलग प्रोटेस्ट देखते हैं, लोगों का गुस्सा देखते हैं, हर कोई कहता है फांसी दे दो, फांसी दे दो, बट क्या ये सोल्यूशन है? और अगर फांसी दे दो, रेप लॉज को चेंज कर दो, फांसी दे दो, तो क्या अभी क्या रेप लॉज एग्जिस्ट करते हैं? इसी जर्नी पे मैं आपको अपने साथ ले जाना चाहती हूँ, तो बने रहिए इस वीडियो में अंत तक। आप ये बहुत अच्छी तरीके से समझ पाएंगे कि अभी जो कंट्री में सिचुएशन है, अभी जो प्रेजेंट लॉज है, आईपीसी से चेंज होकर जो Bhartiya Nayay Sanhita लागू हो चुका है, वो हमें किस मोड़ तक ले आया है। हमें एज एन इंडियन सिटीजन हम लॉ के किस जंक्शन पर खड़े हैं और हमें गवर्नमेंट से किस तरह के डिमांड्स को करना चाहिए। अब हम इस जर्नी में सबसे पहले बात करते हैं प्री 2013 लॉज की। प्री 2013 क्या था? इंडिया में जो लॉ एग्जिस्ट करता था, जो हमारा क्रिमिनल लॉ था, वो था Indian Penal Code. तो Indian Penal Code, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि इसको अंग्रेजों ने लागू किया था 1870 में। 1900s की भी बात नहीं है और अभी तो खैर हम ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में, ये 1870 का लॉ था। तो यहाँ पर जो विमेन रिलेटेड ऑफेंसेस है उस पर कोई बहुत ज़्यादा फोकस नहीं था, ठीक है। हर तरह के जो क्राइम्स थे उनका डेफिनेशन बहुत नैरो था। तो जब हम रेप की भी बात करते हैं तो जो यहाँ पर रेप का जो डेफिनेशन था वो बहुत नैरो था, सिर्फ नॉन कॉन्सेंशुअल वजाइनल इंटरकोर्स को ही रेप डिफाइन किया जाता था और किसी फॉर्म में sexual exploitation was not amounting to rape.
punishment यहाँ पर रेप के लिए seven years to life imprisonment था, जो कि जुडिशरी पे या हमारे जजेस पे डिपेंड करता था कि डिपेंडिंग अपॉन द सिचुएशन वो कैसा punishment देते हैं उस कल्प्रिट को या क्रिमिनल को। मैरिटल रेप जो था उसको रिकॉग्नाइज नहीं किया जाता था और वाइफ अगर 15 इयर्स से ऊपर हो, अगर वो वाइफ है और उस बच्ची का, उस लड़की का एज 15 इयर्स के ऊपर है, तो उसके साथ किसी भी तरह का sexual act of the man, उसके हस्बैंड का, वाज नॉट कंसिडर्ड। तो ये जो सिचुएशन है ये कब तक चला? ये सिचुएशन चला जब तक Nirbhaya इंसिडेंट हो नहीं गया। Nirbhaya इंसिडेंट होने के बाद जब बहुत सारे ह्यूज एंड क्राइज मचे, सोसाइटी ने ये देखा, या ये हम कहें कि पूरे इंडियन सोसाइटी का कॉन्शियसनेस हिल गया कि एक ह्यूमन बीइंग दूसरे ह्यूमन बीइंग के साथ कितना हीनियस एक्ट कर सकता है, किस हद तक जा सकता है, बर्बरता की क्या सीमा हो सकती है। तो उसके बाद जो चेंजेस आए, जो अमेंडमेंट आया लॉ में, उसको हम कहते हैं Criminal Law Amendment 2013। अब इस 2013 के अमेंडमेंट में जब आईपीसी को बहुत तरह से ओवरऑल किया गया, स्पेशली सेक्सुअल ऑफेंसेस को लेकर, तो यहाँ पर जो रेप का डेफिनेशन था उसको बहुत ज़्यादा एक्सपैंड कर दिया गया। अब हर तरीके के non consensual penetration in any body part would amount to rape. तो मैं सारे डेफिनेशंस के डिटेल में नहीं जा रही हूँ क्योंकि जो डेफिनेशंस हैं वो काफ़ी बड़े हैं और काफ़ी टेक्निकल हैं। तो मेरा इस वीडियो को बनाने का पॉइंट सिर्फ ये है कि एक छोटी जानकारी सिंपल वर्ड्स में देना, ताकि लोग आसपास होने वाले जो मूवमेंट्स हैं, जो प्रोटेस्ट्स हैं, उनमें ये समझ पाए कि क्या सही है प्रोटेस्ट करना, किस चीज़ के लिए प्रोटेस्ट करना चाहिए। यही मेरे इस वीडियो को बनाने का पूरा मकसद है। तो यहाँ पर जब अमेंडमेंट किया गया तो punishment को बढ़ाकर सेवन इयर्स, जो हमने अभी आईपीसी के टाइम पर देखा, उसको बढ़ाकर टेन इयर्स कर दिया गया, प्लस Life Imprisonment या Death Penalty. तो Death Penalty जो पहले एग्जिस्ट नहीं करती थी 2013 के पहले रेप के लिए आईपीसी में, वो अब एग्जिस्ट करने लगी आफ्टर 2013। तो जो भी आप प्रोटेस्ट देखते हो, फांसी फांसी फांसी, ये सब ऑलरेडी हमारे लॉज में मौजूद है और अभी से नहीं है, Nirbhaya टाइम से है। बहुत सारे सोशल मीडिया पोस्ट्स आपने देखे होंगे जहाँ पर लोग ये कहते हैं कि लॉ में क्या चेंज आया, कोई चेंज नहीं आया। ऐसा नहीं है, लॉ को कम्प्लीटली बदल दिया गया है। पहले ज़रूर ऐसा था कि रेप को एक बहुत छोटा क्राइम समझा था, छोटा क्राइम तो नहीं समझा जाता था, बट बहुत एडिक्वेटली पनिश्ड नहीं था वो लॉ में। लेकिन Nirbhaya इंसिडेंट के बाद जब अमेंडमेंट लाया गया तो बहुत कॉम्प्रिहेंसिव अमेंडमेंट हुआ हमारे क्रिमिनल लॉज के अंदर और बहुत तरह के डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ रेप, जैसे कि custodial rape, gang rape, rape by persons of people in authority, in hospital, इन सारी चीज़ों को कवर किया गया है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप आईपीसी को खोलकर एक बार देख सकते हैं सेक्शन 376 में, जहां पर आपको ये सारे डिटेल्स दिख जाएंगे।
तो 2013 में जो जो अमेंडमेंट्स आए उसका एक ये छोटा प्रीव्यू है जो आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं। यहाँ पर किस तरीके से कितनी सारी चीज़ों को इंक्लूड किया गया है वो मैं आपको दिखा रही हूँ। तो rape of a girl under 12 years, उसके लिए 20 years in jail, life imprisonment plus या डेथ, ये सारी पनिशमेंट्स आ गए। गैंग रेप का जो कॉन्सेप्ट था उसको इंट्रोड्यूस किया गया, उसको एक ऑफेंस बनाया गया और उसको इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ या डेथ से पनिश किया गया। Rape of a girl under 16 years, इसको एक अलग से ऑफेंस का कैटेगरी बनाकर वहां पर भी punishment को 10 टू 20 इयर्स किया गया प्लस Life Imprisonment किया गया। Gang rape of a girl under 16 years, imprisonment for life. Rape of women, यहाँ पर मैंने आपको बताया कि punishment को 7 इयर्स से बढ़ाकर 10 इयर्स तक कर दिया गया विथ Life Imprisonment और death. Dedicated manpower for investigation of rape cases, probe and trial each to be completed in 2 months, no anticipatory bail for accused in rape or gang rape of a girl under 16 years. ये सारे procedural changes भी लाए गए। इसके साथ में बहुत सारे ऐसे new sections like section 376 A, B, C, D, ये सारे जो different kinds of categories of rape offences को डिफाइन करते हैं उनको भी लाया गया लॉ के अंदर, जो कि हमारा आईपीसी है, और उसको पनिश किया गया। तो अब हमने ये देख लिया कि किस तरह से लॉ को अमेंड किया गया, क्या-क्या नए प्रोविजंस आए और किस तरीके से लॉ को स्ट्रिक्ट किया गया Nirbhaya कांड के बाद। अब Nirbhaya कांड में जो कन्विक्ट्स थे उनका क्या हुआ? तो 2020 में, मार्च 2020 में उन चारों को फांसी दे दी गई तिहाड़ जेल में। तो फाइनली लोगों को लगा कि जस्टिस हो गया, बट क्या इससे रेप्स होना बंद हो गए? क्या Death Penalty मिलने के बाद भी क्या rape, number of rapes, percentage of rape जो हमारे पास डेटा है, क्या वो ये दर्शाता है कि रेप्स कम हो गए? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं। नहीं तो जो कोलकाता इंसिडेंट हमने देखा वो नहीं हुआ होता। खैर चलिए इस जर्नी को आगे बढ़ाते हैं और अब हम आ जाते हैं प्रेजेंट टाइम पर, जब आईपीसी को रिपील करके पार्लियामेंट ने Bhartiya Nayay Sanhita लाया 2023 में, जिसको कि इसी साल कुछ महीनों पहले लागू किया गया है। अब यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर सेक्सुअल ऑफेंसेस की सिर्फ अगर हम बात करें तो जो 2013 के अमेंडमेंट्स थे उन सब पे बिल्डअप किया गया, उन सबको साथ में लेकर जो punishment थे उनको और स्ट्रिक्ट किया गया, डेफिनेशन को और ब्रॉडन किया गया और पेनाल्टीज जो थी वो और ज़्यादा हार्श हो गई। तो यहाँ पर अब जो डेफिनेशन पहले रेप का आईपीसी में 376 में था वो अब Section 64 हो गया है और punishment 10 इयर्स मिनिमम है। मिनिमम punishment का मतलब है कि अगर कोई पर्सन रेप का गिल्टी माना जाता है, ये कोर्ट ये पाता है कि इस पर्सन ने ही रेप कमिट किया है, तो उसे मिनिमम 10 साल की सज़ा तो मिलेगी ही।
और ये सज़ा Life Imprisonment तक जा सकती है, जब तक वो इंसान जिंदा है तब तक वो जेल में रहेगा, या उसे फांसी भी दिया जा सकता है। अब ये कोर्ट कैसे डिसाइड करता है? ये डिसाइड कर, किया जाता है based on the aggravating factors in the case. Aggravating factors मतलब केस में क्या-क्या सिचुएशन से कितना हीनियस क्राइम है, किस सिचुएशन में किस सर्कमस्टांसेस की वजह से जो ऑफेंस है वो कमिट किया हुआ है, उन सारी चीज़ों को ध्यान में रखकर punishment को डिसाइड करती है कोर्ट। इसके साथ में फाइन और कॉम्पेंसेशन का भी जो स्कीम है वो लाया गया है एक्ट में। एक पर्सन को रेप का ऑफेंस के लिए जेल तो जाना ही पड़ेगा, Death Penalty भी मिल सकती है depending upon the type of crime जो उसने किया है, काइंड ऑफ क्राइम उसने किया है। साथ में उसे फाइन भरना होगा जो कि स्टेट को जाएगा, और साथ में विक्टिम को कॉम्पेंसेशन भी दिया जाएगा। तो ये पूरा जो विक्टिम कॉम्पेंसेशन स्कीम एग्जिस्ट करता है India में, उसके तहत विक्टिम को कॉम्पेंसेशन भी मिलेगा। अब हम आते हैं Section 70 पर। अब इसी बीएनएस के Section 70 में हार्शर पेनाल्टीज है फॉर Aggravated Sexual Assault. जैसा कि हमने देखा 2013 के भी अमेंडमेंट में गैंग रेप्स हैं, custodial रेप्स हैं और बहुत तरह के वैसे सिचुएशन जैसा कि अभी हमने कोलकाता इंसिडेंट में देखा है, उस तरह के सिचुएशन में Life Imprisonment मिनिमम सजा है, जहाँ पे परोल भी नहीं मिलेगा, मतलब आप किसी भी तरीके से जेल से छुट्टी लेकर भी बाहर नहीं जा सकते हो, या फिर फांसी। और यहाँ पर जो अब इस पूरे नए लॉ का जिस तरीके से जो फोकस चेंज हुआ है वो अब विक्टिम सेंट्रिक है। पहले जब हमने आईपीसी को 2012 के पहले देखा, 2012 के टाइम तक देखा, तो वहाँ पर it was not so much victim centric. हाँ, एक ऑफेंस था, पनिश किया जा रहा था, बट अब साथ ही लॉ का ये भी फोकस है कि विक्टिम को कैसे राहत पहुंचाई जाए, उसके लिए मैं क्या मेडिकल केयर चाहिए, क्या अटेंशन चाहिए, किस तरीके से जो पर्सन, जो सफरिंग पर्सन है उसको स्टेट प्रोटेक्शन तो दे, साथ में उसको राहत भी पहुंचा सके थ्रू गिविंग कॉम्पेंसेशन। अब हमने ये देख लिया कि जो अब हमारा करंट लॉ है वो ना कि स्ट्रिक्ट है, पहले के लॉज से काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट है। अल्टीमेट जो punishment है Death Penalty, उसको भी प्रिस्क्राइब करता है रेप के लिए, और साथ ही विक्टिम फ्रेंडली भी है, विक्टिम के बारे में भी सोचता है। तो इसके बाद भी जब कोल-, कोलकाता हॉस्पिटल जैसे इंसिडेंट्स हो जाते हैं तब कहाँ पर हम लैकिंग हैं? तो यहाँ पर कोलकाता हॉस्पिटल वाले केस में जैसा कि हम सभी को पता है कि एक सिविक वॉलंटियर ने ट्रेनी डॉक्टर का रेप किया और उसे बहुत ग्रूसम, बहुत बुरी तरीके से, बहुत क्रुएलिटी के साथ मारा गया है। अब इन्वेस्टिगेशन जो है वो अभी अंडर प्रोसेस है, सीबीआई इन्वेस्टिगेशन कर रही है, बहुत सारे लोगों से पूछताछ की जा रही है। तो ऐसे में हमारे पास Legal Recourse क्या है? प्रोटेस्ट्स हो रहे हैं, प्रोटेस्ट पे प्रोटेस्ट हो रहे हैं, हर गली मोहल्ले में लोग कैंडल मार्च कर रहे हैं, but what is the solution? क्या कैंडल मार्च से सब कुछ ठीक हो जाएगा? और हम प्रोटेस्ट कर भी किस चीज़ के लिए रहे हैं, किस चीज़ की डिमांड कर रहे हैं?
ये सही है कि हमें स्ट्रिक्टर लॉज चाहिए, बट अब हमारे पास स्ट्रिक्टर लॉज हैं, लॉज ऐसे भी हैं जो विक्टिम फ्रेंडली हैं। तो इस सिचुएशन में जो Legal Recourse जो विक्टिम के पास कोलकाता इंसिडेंट में या किसी भी रेप के इंसिडेंट में जो विक्टिम के पास है, वो सबसे पहले है F I R, F I R register करवाना, पुलिस इन्वेस्टिगेट करेगी, जो कि यहाँ पर सीबीआई इन्वेस्टिगेशन कर रही है ऑलरेडी। सेशंस कोर्ट में ट्रायल होगा, जहाँ पर पॉसिबली Death Penalty तो यहाँ पर मिलना ही चाहिए अगर हम कोलकाता इंसिडेंट की बात करें तो, under section 64 and 70 of BNS। और इसके बाद विक्टिम को कॉम्पनसेशन भी मिलना चाहिए। अब कौन कॉन्विक्ट है बनेगा, किसने एक्चुअली क्राइम किया है, ये पुलिस का काम है। जो सीबीआई इन्वेस्टिगेशन चल रहा है उसमें इस चीज़ को पता लगाना ये पुलिस का काम है। तो अब हम कहाँ पर लैकिंग हैं, अब हमारा जो सवाल हमारे दिमाग में होना चाहिए वो ये होना चाहिए कि जब लॉज स्ट्रिक्ट हो गए, हर जगह आप पॉलिटिकल पार्टीज का स्टंट देख रहे हो कि हमें रेप के लिए Death Penalty चाहिए। Death Penalty तो ऑलरेडी है भाई, दिखावे पर मत जाओ, अपनी अकल लगाओ। तो आप क्या डिमांड कर रहे हो? हमें डिमांड करना है गवर्नमेंट से for strict enforcement of law. लोग लॉ से डरते क्यों नहीं है? punishment तो है, बट लोग डरते क्यों नहीं है? डरते इसीलिए नहीं है इस कंट्री में क्योंकि हमारा जो लॉ का इन्फोर्समेंट पार्ट है, जो लोग कंट्री को चलाते हैं, जो आप और हम हैं, वो करप्ट हैं। वो थोड़े-थोड़े पैसे के लिए ये नहीं देखते हैं कि विक्टिम के साथ जस्टिस होगा या नहीं होगा। तो उन लोगों को अपने आप को सुधारना ज़रूरी है, हम लोगों को अपने आप को सुधारना ज़रूरी है, अवेयर होना ज़रूरी है, तभी जाकर इस तरह के जो इंसिडेंट्स हैं, इस तरह के जो क्राइम्स हैं, उसको सोसाइटी से हटाया जा सकता है, मिटाया जा सकता है। सिर्फ और सिर्फ लॉज को अगर हम स्ट्रिक्ट करने की बात करेंगे तो अब कहाँ स्कोप है लॉ को स्ट्रिक्ट करने का? लॉ के इन्फोर्समेंट पे ध्यान देने की ज़रूरत है, उसके लिए हमें प्रोटेस्ट करने की ज़रूरत है। इस पूरी जर्नी को कंक्लूड करने के लिए मैं आपको यही कहना चाहूँगी कि हमने देखा कि लॉज किस तरीके से टाइम के साथ में चेंज किए गए हैं, इवॉल्व हुए हैं, और इसी तरीके से लॉज इवॉल्व होते रहे, जो सोसाइटी की नीड है, जो डिमांड्स है, उसको इनकॉर्पोरेट करते रहे, इसकी ही ज़रूरत है। इसलिए कंटिन्यूड रिफॉर्म्स ज़रूरी है ताकि विक्टिम्स को जस्टिस मिले। और जस्टिस कैसे मिलेगा? सिर्फ लॉज को चेंज करके नहीं मिलेगा, लॉज को स्ट्रिक्ट इन्फोर्स करके मिलेगा, हमारे मॉरल फैब्रिक्स को चेंज करके मिलेगा, हमारे एथिकल स्टैंडर्ड्स को, एज अ सोसाइटी हमारे एथिकल स्टैंडर्ड्स को रेज करने के बाद ही इस तरह के क्राइम्स के कोई सॉल्यूशन मिल सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहां पर मैं आपके लिए और इस तरह की जानकारी लाते रहूंगी। तब तक अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक करना ना भूलें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें ताकि उनकी भी जानकारी बढ़े ऐसे मामलों में, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much.